बुद्धवार 24 अगस्त 2022 को क्राइस्ट चर्च डायोशेशन श्कूल पटना अपनी 51 वर्षगांट मनार भी इस 51 वर्षगांट पर विद्याले अपनी सभी पूरानी यादों को याद कर गरवानवित हुआ इस विद्याले की अस्थापना 1972 में हुई विद्याले सैक्सिनिक, नैतिक, अध्यात्मिक और अनुसासनात्मक अस्तर पर समाज में अतुलनिय योगदान दिया है विद्याले पिछले उपलब्दियों को परतिविम्बित करने के साथ साथ अपने आने वाले चुनोतियों का सामना करने के तयारी पर आत्व निरक्षन किया इस सुब असर पर पुर्व शिक्षक को रख रखाव करमचारियों और उन सभी लोगों का अभिनंदन किया गया जिन्होंने अपने अपने तरीके से विद्याले में महतवपूर्ण योगदान दिया है इस सुब असर पर प्रशार एरुविना हंस्दा भी मौजूद रही वहीं विद्याले की स्वाती मुर्मु मैम ने कहा कि सेलिब्रेशन के अंत में कॉंसिल मेंबर सेलेक्ट किये गए हैं जिन में एक हेड़ गर्ल और एक हेड़ बॉय सेलेक्ट हुए हैं और उनकी आगे क् इसको भी मौजू मैम ने बताया है आप देखें क्राइस चर्च डायोसेशन इस्कूल पटना से हमारी खास रिपोर्ट आज हमारे स्कूल क्राइस चर्च डायोसेशन स्कूल पटना में 51st स्कूल बर्दे मनाया जा रहा है बहुत अच्छा सेलिब्रेशन और गया जिसमें सारे बच्चे पार्टिसिपेड भी किया है सारे बच्चों ने बैठ कर सारी परफॉर्मेंस देखा और सारे परफॉर्मेंस में सारे डांस पार्टिसिपेंस जो थे उन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दिया उसके बहुत महिनत भी किया जो celebration हो रही है वो बहुत अच्छे तरीके से की गई है साथ में बच्चों को sweets भी distribute किया गया celebration के end में हमारे council members जो student council members होते हैं वो select हुए जिसमें हमारा main selection होता है head boy और head girl और उसके बाद उसमें different departments होते हैं जैसे कि assembly perfect होता है discipline in charge होता है और dance and cultural sports in charge होता है एक total 30 students का council member बनाये गया है जो आगे हमारे जो भी performance या program या event organized होगे उसमें students आगे leadership qualities दिखाएंगे और बच्चों को guide करेंगे और motivate करेंगे साथ ही teachers को भी उसमें different houses में distribute किया गया है master और mistress के रूप में जो बच्चों को different houses में guide करेंगे I am Swati Murmu, Class 10, English Department